हेलो गुद मॉर्निंग वेलकम टू मेक माइग्जाम अफीशियल यूट्यूब चैनल फाइव एड़ी तो दोस्तो रोज की तरह आप सभी का स्वागत है आपके शो के अंदर जिसका नाम है करन्डफेश्द वेक अफ शो वित कमाज समब्तों यहां पे संडे को छुटी होती है तो सेचेडे, संडे और मंडे की ताजा खबरों को लेकर हम आपके सामने मौझूद हैं जहां से कोशन्स बनने की संभावना है आपके आने वाले सभी तरह के competitive exams के लिए तो यहां पर आपको पता है कि हम किस तरह से news को पेश करते हैं तो बिल्कुल स्टूडेंट्स हैं उन सभी को अगेन गूड मौनिंग सूपरबार सस्रीयकाल अदाव असलाम वालेकुम नमस्ते नमस्कार जल्दी से हमारे साथ जुड़िए और इस live stream को जादा जादा शेर करें जिसे और भी students हमारे साथ जुड़ सकें तो चलते हैं समय को जाय नहीं करेंगे और अपनी पहली ख़बर की तरफ और यह रहा first news national news राश्ट्रे ख़बर धरमेंद्र प्रधान laid foundation stone of permanent campus for NSTI women in महाली महिलाओं के लिए NSTI महाली में धरमेंद्र प्रधान ने स्थाई परिसर के लिए आधार शिला रखी तो यहाँ पर बहुत ही important यह news है महिलाओं के लिए NSTI तो इस कबर को पढ़ते हैं detail में the union minister for petroleum and natural gas and skill development and entrepreneurship तो यहाँ पर कौन कौन से चीजों के मंतरी है तो petroleum और natural gas और इसके लावा skill development, kaushal विकास and entrepreneurship के मंतरी धरमेंद्र प्रधान ने क्या किया तो laid the foundation stone for permanent campus of national skill training institute NSTI का क्या मतलब है national skill training institute for women at mohali Punjab तो Punjab के district, Punjab के जिले, mohali के अंदर women के लिए महिलाओं के लिए अपने काइन का पहला national skill training institute को open किया धरमेंद्र प्रधान जी ने and only one of its kind in India which is exclusively for women तो यही मैंने बताया कि भारत में ये अपने काइन का पहला एक ऐसा training institute है skill development training institute जो खास कर महिलाओं के लिए है the minister also launch a unique प्रधान मंत्री Kaushal Kendra which would admit differently able person as well तो यहाँ पर उन्होंने एक और Kendra भी खोला जो एक Kaushal Kendra है differently able लोगों के लिए दिव्यांग लोगों के लिए जो उनको able बनाने का काम करेंगे and also first of its kind in India at mohali he launched India's first in phone guide and mobile app go what's that in Chandigarh और इस kind का उन्होंने अपना पहला mobile app भी launch किया जिसका नाम रखा go what's that और वो कहाँ पर open के उन्होंने launch किया तो वो Chandigarh के अंदर launch किया गया then about Punjab के बारे में जानेंगे और Punjab जो है quick facts के बारे में बात करेंगे तो Punjab के बारे में हम लोगों नितियास के chapters में यही पड़ा है कि Punjab शुरू से ही प्रवेश द्वार रहा तीनों और से हम पानी से घिरे हुए हैं दो तीनों से और उसके अलावा जो है एक तरफ से हम हिमाले की तरफ से घिरे हुए तो एक ही रास्ता बचता था और वो Punjab का विदेशी आकरमनकारी इंवेडर्स जो भी आये पन्जाब के थूँ आए तो ग्रीक वाले जो ग्रीस निवासी थे युनान निवासी थे सिकंदर ने जब हमला किया तो वो पंजाब को किस नाम से बुलाते थे पेंटा पोटैमिया पंजाब जो है फारसी पंजाब के बारे में capital is Chandigarh, largest city by area and by population, पंजाब में छेत्रफल के हिसाब से भी और population के हिसाब से भी largest city is Lodhyana, total district कितने हैं पंजाब में 22, गवर्नर कौन है, वीपी सिंग बदनौर, चीफ मिनिस्टर का नाम कैप्टन अमरिंदर सिंग जो इंडिया नाशनल कॉंगरेस से बि विधान सभाय, state legislative assembly है, जिनकी 117 seats हैं, famous dance भांगडा एंगिद्दा, और state animal is black buck, state bird is baas, state tree is shisham, और नेता जी सुभाष, national institute of sports, NIS पतियाला में स्थित है, तो ये बहुत ही, और golden temple, सुवन मंदर जो है, वो अमरित सर पंजाब के अंदर ही स्थित है, तो पहली खबर बहुत important news और उसके इलावा हमने पंजाब के कुछ facts के बारे में जाना, अब हम चलते हैं, अगली राश्ट्री खबर की तरफ, national news की तरफ, PM Modi launch projects worth rupees 60,000 करोड इन लखनाउ, प्रधान मंतरी Modi ने लखनाउ में 60,000 करोड रुपे की परियोजनाएं को शुरू किया, और उन्होंने वहा projects को, जिसका worth जो है, जिसकी लागत जो है, साथ हजार करोड, 60,000 करोड का project है, उनको नोने launch किया, the ceremony was held to implement 81 of the 1045 MOUs signed at उत्तरपरदेश Investor Summit, जो अभी recently उत्तरपरदेश investor निवेशकों का समेलन हुआ था, उसके अंदर 1045 MOUs sign किये गए थे investors के साथ, memorandum of understanding, उसमें से 81 MOUs को यहां पर implement करने की खोशिश की गई, the project's launch will create about 2.1 lakh jobs across the state, और ऐसे project से 2.1 lakh job जो है, वो राज्यों में उसकी पैदावार होगी, Prime Minister Ranindra Modi also attended an event, Transforming Urban Landscape in Uttar Pradesh Capitals लखनाओ, और उन्होंने इसके लावा एक और ceremony को event किया, attend किया event को, और उस event का नाम, Transforming Urban Landscape, तो किस तरह से, शहरी बयार को बदला जाएगा, इसके उपर भी बात की गई, The program marks the third anniversary of the three key government initiative related to प्रधान मंत्री आवास योजना, अमरुत योजना, and Smart Cities Mission, तो देखें, इन तीनों योजनाओं के तीन वर्ष हो चुके थे, और तीन वर्ष पूरे होने के बाद, इस event का आयोजन किया गया, जहाँआप 60,000 करोड का project जो है, वो launch किया प्रधान मंत्री जी प्रधान मंत्री जी का constituency छेत रहे है, लोगसभा constituency है, चुनाव छेत रहे, तो उत्तर प्रधेश के अंदर उन्होंने इस सारी बातों का अनावरन किया, अब आउट उत्तर प्रधेश की बात करें, उत्तर प्रधेश की capital is लखनाउ, districts is 75, गवर्नर का नाम है राम नायक, ची फेमस नाशनल पार्क इस इन उत्तर प्रधेश, स्टेट एनिमल इस स्वैंप डियर, स्टेट बर्ध इस सारस क्रेन, स्टेट ट्री ओफ यूपी इस अशोका, स्टेट डान्स इस कथक, स्टेट स्पोर्ट्स इस फील्ड हॉकी, हम अगली कबर की तरफ चलते हैं, लेकिन उ आप सभी को अगेन गुड मॉर्निंग सूपरभार और आप लोगों को अगर हमारा लेक्चर अच्छा लगता है, हमारा ये करंट फिस दवीकप शो अच्छा लगता है, तो जादा से जादा इसको शेर करिए, और भी लोगों के साथ इसे शेर करिए, जिसे और भी वाईरल हेपेताइटिस नियंतरन कारिकरम शुरू किया, तो 28 जुलाई को हेपेताइटिस दे मनाया जाता है, उसी के उपलक्ष में हेल्थ मिनिस्ट्रे ने नाशनल वाईरल हेपेताइटिस कंट्रोल प्रोग्राम जो है उसको लांच किया, कि बाई दि एंड ऑफ 2030, 2030 तक क इस तरह से भारत में से hepatitis को खतम करना है। आपको क्या बताना है? SSE जैसे exams में question पूछे जाते हैं कि कोई भी बिमारी होती है, वो किस अंग को प्रभावित करती है? मतलब any disease which causes any part of human body. तो यहाँ पर मैं आपसे पूछ रहाँ कि hepatitis जो है, वो किस human body को affect करता है, human body part को affect करता है, मतलब मानव के किस अंग को affect करता है, प्रभावित करता है hepatitis. तो आप जरूर इसका comment box में answer दीजेगा, इस cover को हम detail में पढ़ते हैं, कि a national viral hepatitis control program aimed at eliminating the deadly condition by 2030 was launched by the ministry of health and family welfare in collaboration with world health organization. तो हमारा स्वास्थे मंत्राले और विश्वा स्वास्थे संगठन ने मिलकर a collaboration किया कि 2030 तक इंडिया से हम किस चीज को खतम करेंगे, तो hepatitis को खतम करेंगे. The program was launched on world hepatitis day with an aim to combat viral hepatitis and reduce mortality and morbidity associated with it. तो यहाँ पर जो hepatitis से जुड़े हुए मिर्तियु दर को कम करना है और morbidity का मतलब होता है रोगों की संख्या रोगों की संख्या और उससे होने वाले मिर्तियु को कम करने के लिए ये target उठाया 28 जुलाई को health ministry और world health organization ने. Then union health minister कौन है मारे? JP Naddha जी. Program has been developed in association with all stakeholders, जितने भी हित दा रखते उनको इसमें जोड़ा गया stakeholders को जोड़ा गया who have worked at the grass root level and have been launched in accordance with sustainable development goals 2030. तो किस तरह से sustainable development goals सतत विकास कारेकरम जो है लक्ष जो है उसको पूरा किया जा सकता है 2030 तक hepatitis को खतम करके तो यहाँ पर बिल्कुल सही liver तो बहुत बढ़िया लिवर को ही और बिल्कुल अगर extreme इसका रहा result तो cancer भी cause किया जा सकता है और liver is the correct answer. Then ministry of health and family welfare founded in 1976 New Delhi में इसका headquarter है. Office holder कौन है इनके अभी जगत प्रकाश नडड़ा main minister है. अनुप्रिया प्रटेल और फगन सिंग कुलसते जो है यह इनके राज्य मंत्री है स्वास्ति राज्य मंत्री है और main minister cabinet minister is जगत प्रकाश नड़ा जेपी नड़ा जी. Then about WHO World Health Organization का headquarter कहाँ पर है Geneva Switzerland founded का वो आता 7 April 1948 इसी वज़े से हर साल 7 April को 7 April को World Health Day भी मिनाया जाता है और इनके head कौन है अभी डिरेक्टर जनरल कौन है इनके टेड रॉस अधहनम गेब्रियासिस. आगे चलेंगे हम जानेंगे national news की अगली खबर हर्याना Teen Scales Mount Kilimanjaro मतलब अफरीका की सबसे उची चोटी पर चड़ने वाली मतलब हर्याना की जो लड़की है शिवांगी पाठक उन्होंने अफरीका की सबसे उची चोटी किली मनजारो को फतह किया है तो बहुत ही खूब ये news शिवांगी पाठक who became the youngest Indian woman to reach the peak of Mount Everest अभी हाल में ही उन्होंने Mount Everest दुनिया की सबसे उची चोटी है और वो भारत की सबसे कम उमर की महिला बनी जिन्होंने Mount Everest को scale किया has added another feather to her cab by scaling Africa's highest peak Mount Kilimanjaro in three days और उन्होंने अपने सफलताओं में कुछ और पंक जो है वो जोड़ दिये और उन्होंने अफरिका के सबसे उची चोटी किली मनजारो को फतह किया है और Tanzania's Mount Kilimanjaro तो अफरिका के अंदर एक देश है अफरिका के अंदर अफरिका के अंदर एक continent है महादुविप है जिसके अंदर एक देश है तंजानिया जो जांबिया देन केनिया इन सभी देशों से घिरा हुआ है और उस देश का नाम है तंजानिया तो तंजानिया का माउंट केलि मिंजारो मैजर्स 5, 8, 9, 5 मिटर्स इंड हाइट अवफ सी लेवल तो यहां पर शिवागी पाठाक ना की अपने परिवारवालों के लिए बलकी पूरे देश के लिए और देश की महलाओं के लिए उन्होंने गाउरव के चल्न आए और उनको प्रेडित करने की कोशिश करी के महलाएं कुछ भी कर सकती हैं और जरूर और यहां पर about Mount Kilimanzaro, Mount Kilimanzaro with its three volcanic cones, Kibo, Mavinzi, Shira is a dormant volcano in Tanzania, तो यहां पर volcano हुआ करता था ज्वाला मुखी, ज्वाला मुखी के नाम है, Kibo, Mavinzi and Shira, जो की अब मिर्थ पर आए, ज्वाला मुखी हो चुके है, अक्टिव नहीं है, It is the highest mountain in Africa, about 4900 meter from its base, अपने अधार से 900 meter ऊंचा है, लेकिन sea level से 5895 meters ऊंचा है, then first people known to have reached the summit of the mountain were, और दुनिया के कुछ पहले विक्ती कौन थे, 1889 में, जिन्होंने Mount Kilimanzaro को फते किया था, तो यह बहुत ही famous destination है, अफ्रिका के अंदर, जो कहां पर इस्तित है, तो वो इस्तित है, तन्जानिया के अंदर, SAC, जोगरफी जैसे paper के अंदर, इस तरह के कोशन जरूर पूछे जा सकते हैं, और हम चलते हैं, National News की अगली घबर की तरफ, Indian Railways launches Mission Satya Nishtha on Ethics in Public Governance for its Employee, तो railway ने भ्रस्टाचार को खतम करने के लिए, अपने करमचारियों के अंदर, morality और ethics को impart करने के लिए, अपने काइंड का पहला इस तरह का प्रोग्राम लाँच किया है, जिसका नाम है Mission Satya Nishtha, Mission Satya Nishtha. Then, Indian Railways had organized a program on Ethics in Public Governance and launched Mission Satya Nishtha at a day-long event held at National Rail Museum, New Delhi. So, National Rail Museum, New Delhi में Skyogen किया गया, और railway के अंदर, morality और ethics को depict करने के लिए, इंपार्ट करने के लिए, उन्होंने किस mission को start किया, Mission Satya Nishtha, तो ये paper में बहुत important हो सकता है, अगर आप से पूचा जाए, कि बताईए, railway ने morality ethics को impart करने के लिए, corruption को खतम करने के लिए, कौन सा mission start किया है Your answer would be Mission Satya Nishtha, या ऐसे भी पूचा जा सकता है, कि Mission Satya Nishtha, जो है, वो किस ministry के द्वारा, corruption को खतम करने के लिए, start किया गया है, It was first of its kind event organized by any government organization in the country, the issue of ethics, integrity and probability in public life has been matter of concern all over government sector across the country, ethics मतलब नीती, integrity मतलब सशक्तता और probability मतलब इमानदारी, तो ये तीनों चीज़े अगर रहेंगी, किसी भी public department के अंदर, definitely corruption free होगा, वो department, in this context, it is also extremely important that all railway servants adhere to impeccable conduct and integrity at all times, तो तुटी हीन काम करने के लिए, सभी करमचारी जो है, तुटी मतलब गलती ना करें, और बिडा गलती की हुए, और इस तरह के ethics और morality को follow करते रहेंगे, definitely हम जो है, अपने आचरन में तो सह होगे, और हमारा भेवार भी सही होगा, और हमारा काम जो है, वो भी ऊपर जाएगा, Mission Satya Nishta aims at sensitizing all railway employees about need to adhere to get ethics and to maintain high standards of integrity at work, तो यहाँ पर काम के समय बे भी आपको उस ethics को बरकरार रखना है, जो आप normal life में बरकरार रखते हो, objective तो उसी का यही है कि to train every employee to understand need and value of ethics in personal and public life, तो सारवजनिक जिंदगी के अंदर, ethics और morality को आपको वजन देना होगा, और ethical dilemmas मतलब नीती के दुविधा में अगर आप असते हैं, तो आप सही नीती को चुनिए, यह railway आपसे अपेक्षा करता है, और आपको keyword क्या याद रखना है कि railway ने सत्यनिष्ठा program लाउंच किया, morality और ethics को impart करने के लिए अपने करमचारियों के अंदर, हम चलते हैं अंतराष्ट्रे न्यूस के तरफ, international news के तरह, लेकिन से पहले आपके views, तो बहुत बहुत बढ़ियां, चलिए, ज़रूर, चलिए, बहुत खूब आप लोगों का participation, चलिए, तो बहुत बढ़ियां, exactly साख में विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने भारत को flash flood के पूरवा नुमान तियार करने के लिए, नोडल केंदर के रूप में नामित किया, तो world maritime organization जो है, विश्व मौसम संगठन जो है, जिसका headquarters जिनेवा के अंदर है, और इसको हम world meteorological organization भी करते हैं, तो यहाँ पर यह इन जब बाड आती है, किसी भी नदियों के अंदर, किसी विस्तान के उपर, तो उससे बचने का समय बहुत कम होता है, तो उसका prediction, उसका पुरुवनमान करवाने के लिए, भारत ने जो technology develop करी, उसको लेकर WMO ने भारत को भी एक नोडल agency बताया है, कि एशिया के अंदर आप इ जितावनी, alert करेंगे एशियन कंट्रीज को, तो ये खबर बहुत important है, तो इस खबर को ज़रूर पढ़ेंगे, और technical team से आगरा है, कि बस ये technical team अगर मुझे सुन पा रही है, तो ये बस, चलिए बहुत खुब, आप लोगों का participation थोड़ी से technical खामी आई है, तो थोड़ा सा corporate करिएगा, हम आगे जरूर बढ़ते हैं यहां से, जरूर बढ़ेंगे इस cover से आगे, लेकिन हम आपके पहले जो comments and views हैं, वो जरूर ले ले लेते हैं, और यहां पर हमारे साथ जितने भी students जुड़े हैं, उन सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, और आप लोगों के जो भ उन सभी को यही request है कि आप description में दिये हुए, टेलीग्राम के link पर जाकर, टेलीग्राम group को join करिए, सभी तरह के PDF जो हैं, आपको जरूर मोहिया करवाए जाएंगे, और यहां पर मन्तली current phase को अगर आप पूछ रहे हो, तो मन्त तो खतम वो लेने दो, आज 30 जुलाई है, कल एक दिन पढ़ा है, और मन्तली current phase भी हम August के महिने में जरूर लॉंच करेंगे, 1st या 2nd August को, और पूरे जून महिने का जो है, जुलाई महिने का current phase आपके सामने जरूर रखेंग जनुवरी तो जून महिने का मंतली current phase प्ले लिस्ट में मौजूत है, आप उससे देख सकते हैं, और जुलाई महिने का भी current phase हम 1st और 2nd August को लेकर जरूर आएंगे, और यहां पर इस ख़बर को डिटेल में पढ़ते है, वोल्ड मेटेरोलोजिकल और अगनिजेशन है, वोल विल बी कॉल एस flash flood guidance system, तो यहां पर वियतनाम, शिलंका, मयानमार और थाइलेंड के अंदर बाड जो तेजी से आने वाली बाड है, उसकी सूचना देने के लिए, इंडिया जो है, एक agency के तौर पर काम करेगा, और यह हमें किस ने दिया है, तो यह हमें WMO ने यह उपादी दी है, इंडियान, meteorological department, IMD, under ministry of earth sciences, will work to customize this weather model, और हमारा IMD, जो है, earth sciences के साथ मिलकर, WMO के साथ मिलकर, यह काम करेगा, flash flood guidance system, जो है, the model will provide forecast by computing likelihood of rainfall, and soil moisture revels to one of possible flood, तो वो मौसम को देख कर, और मिटी के अंदर moisture कितना है, नमी कितनी, उसको देख कर, इसका पूर्बान मान लगान की कोशिश करेंगे, it will carry out forecast by using combination of satellite mapping, satellite mapping और ground based observation, यह दोनों चीजों को देखते हुए, जमीन और आसमान से निगरानी रखते हुए, इसकी जानकारी हमें पहले दी जाएगी, और six hours पहले, six hours in advance, जो है, WMO जो है, वो इसे वान करेगा, यह technique सबसे पहले, flash flood को ढूडने की technique, रेसेंटली इंडिया को यह designation दिया कि Asian nation के अंदर, specially Vietnam, Thailand, Sri Lanka के अंदर, अगर आप warn करना चाहते हैं, तो इस technique से आप warn कर सकते हैं, पाकिस्तान भी इस देशों के सूची में है, लेकिन पाकिस्तान ने इसमें participate करने से मना कर दिया, हम चलते हैं, और जानेंगे WMO के बारे में विश्वा मौसम संगतन, formation कब हुआ था, 1950 में, headquarters काहां पे, जेनेवा, सुजरलेंड में, head कौन है, secretary general कौन है, पिटेरी, तेलास, and David Grimms, जो है, इनके president है, 191 member states है, and territories है, और it originated from international meteorological organization, IMO, which was founded in 1873, तो IMO को ही बार में WMO बनाया गया, और 1873 में IMO स्थापित हुआ था, लेक की बहुत important कबर है, soft bank of Japan, partners paytium to launch payment service in Japan, तो Japan के एक bank है, जिसका नाम है soft bank, उन्होंने Indian payment bank के साथ, जिसका नाम है paytium, उनके साथ tie up किया है, जपान में financial service देने के लिए, तो paytium से हुई partnership, जपान में, soft bank company launch करेगी, mobile payment service, तो बहुत important news है, soft bank of Japan, and payment bank of India, that is paytium payment bank of India, इन दोनों ने tie up किया है, तो soft bank group corporation said, it will launch a digital payment service in Japan, and has partnered paytium for the service, the service paypay will be launched by soft bank's joint venture paypay corporation in fall this year, soft bank said in a statement, तो paypay के साथ, ये जो है tie up किया जाएगा, paypay corporation will team up with India's largest digital payment company paytium, और paypay नाम की जो company, जो Japan की company है, वो India के paytium company से tie up करेगी, जिससे जितने भी portfolio company है, जितनी भी technology है, जितनी भी expertise है, जितनी भी mobile payments है, और जितना भी यहाँ पर technological काम होगा, payments related, वो मिलकर करेगा, paypay, soft bank, along with paytium payment bank in India, हम बढ़ते हैं, और जानेंगे soft bank के बारे में, soft bank के CEO का नाम है, Masayoshi Son, headquarter कहां पर है, Minato, Tokyo, Japan, founder, Mayososhi Son, and founded कब हुआ था, 1981 में, और Tokyo, Japan के अंदर soft bank को found किया गया था, तो very important news, हम चलते हैं, अगली ख़बर के तरफ, award की तरफ, Ramakanta Rath conferred Odisha's highest literary award, Ramakant Rath ने Odisha के उच्टम साहित्यक पुरुसकार से उनको सम्मानित किया गया है, तो very important news, और Odisha students के लिए बहुती महतरपून जानकारी, तो पढ़ते हैं इस ख़बर को, और जानती इस ख़बर को विस्तार से, एमिनेंट पोएट, Ramakant Rath was conferred with the state highest literary award, अती बदी, जगनात दास सम्मान for 2018, Culture and Tourism Minister Ashok Chandrapanda conferred the award to Rath at a special function organized by Odisha Sahit Academy, the award carries a situation cash prize of rupees 1 lakh और यहाँ पर 1 lakh का prize और situation वगार इनको दिया गया, और Rath जो है, also a former chief secretary of Arisha, तो यह मुख्य सचिव भी रह चुके हैं, उडिशा के लेखक भी हैं, जिनको उडिशा का highest literary reward दिया गया, और बहुत ही बड़े कवी, Ramakant Rath को, हम चबढ़ेंगे, जानेंगे Ramakant Rath के बारे में, तो Rath, अपदमा भूशन awardee was earlier conferred with Sahit Day Academy award in 1977, सरस्वती सम्मान in 92 and बिशुव सम्मान in 90 and some others, तो इन्होंने इतने famous सम्मान को हासिल किया, और उडिशा का highest literary reward भी, Ramakant Rath को, अभी दिया गया है recently, हम चलते हैं, अगली खबर की तरफ, sport समाचार की तरफ, खेल समाचार की तरफ, जेहान दारुवाला, claims pole to flag win in Formula 3, Formula 1 जो है, इस तरह की races में, सबस तरह की racing के अंदर, जेहान दारुवाला, इंडिया के, उन्होंने यहाँ पर इस race को जीता है, तो यह important news हो सकता है, मतलब पूछ सकते हैं कि जेहान दारुवाला जो है, वो किस खेल से संबंदित है, तो motor racing से संबंदित है, Formula 3 गेम से संबंदित है, हम चलते हैं, इस कबर को his name in race, one of the weekend at legendary spa, Franker Champ circuit, जेहान दारुवाला जीता है, जेहान दारुवाला ने, Formula 3 championship को, जो यूरॉप के, बेल्जियम में हुआ, हम चलेंगे आगे और जानेंगे अगली ख़बर को, और वो भी देटेल से, और यहान पर रहान दारुवाला जीता है, जेहान दारुवाला ने पर आपके views भी जरूर माहने रखते हैं, तो दो important days जो है, वो निकले World Hepatitis Day, 28 July, विश्व Hepatitis दिवस जो है, 28 July, और इसके अलावा हम जानेंगे इसके theme के बारे में, और डेटेल में इसकी बात करेंगे, शलते इसके theme के तरफ, July 28 marks World Hepatitis Day, जो World Health Organization के द्वारा मनाया जाता है और एक awareness को raise किया जाता है कि किस तरह से Hepatitis जैसे बेमारियों से बचा जा सके, Hepatitis B and C are chronic infections that may not show symptoms for a long period, और Hepatitis B और C जो है बहुत खतरनाक है, जो काफी समय तक अपने लक्षन को नहीं दिखाता है, और दीरे-दीरे मौत की तरफ लेकर चला जाता है, और ये एक viral infection है, जिसस हमारे liver को जो है, नुकसान पहुचता है, और 2030 तक इंडिया ने इसको खतम करने की बात करी, और theme क्या रखा, WHO will focus on the theme, test, treat and hepatitis, तो आप इसका पहले परिक्षन करिए, फिर इसका इलाज करवाईए और hepatitis को खतम करिए, for world hepatitis day 2018 events, अगले दिवस की तरफ चलते है, 29 July, world international tiger day, त तराश्ट्य टाइगर दिवस, 2010 में इसको मनाने की शुरुआत की गई, तो विश्वा बाग दिवस जो है, इसको मनाने की शुरुआत की है, international tiger day, 29 July, तो very important, तो हम चलते हैं, इस खबर को डिटेल में पढ़ते हैं, और बहुत बढ़िया, चलिए, बहुत खूब, देखिए यहाँ पर telegram, जो है description, जब आप इसके description को खोलेगा, तो पूरी list निकल कराएगी, उसमें telegram का भी link जो है, वो दिया गया है, तो international tiger day is being celebrated every year, on 29 July, to raise awareness about tiger conservation, in Madhya Pradesh, State Tiger Foundation, Society of Forest Department, has organized wall painting competition in six cities, तो Madhya Pradesh में कुछ प्रतियोगिताएं भी कराएं गई, और as per latest tiger counting in 2014, Madhya Pradesh has 308 विक cats, तो cat की family से बिलॉग करता है tiger, और 308 tiger हैं, Madhya Pradesh में according to 2018, और इसके रावा, गर हम बात करें, तो India is home to 70% of tigers in the world, और 70% जो tigers हैं पूर विश्मी में, वो कहां रहते हैं, भारत के अंदर रहते हैं, तो international tiger day के शुरुआत, 2010 में मनाना स्टार्ट किया था, और 29 July international tiger day आगे चल लोन से जुड़ा हुआ है, मतलब अगर आप बैंक से लोन लेते हैं, तो एक public credit registry बनाया जाएगा, कि जिससे भविश्य में अगर आप NPA करते हैं, non-performing asset होता है वो बैंक का, तो वो database को सभी बैंकों के साथ share किया जा सकता है, मतलब एक common database, जिसे पता लग सके कि कौन लोन और कितनी amount का लोन लेकर गया है, कब उसको payment करना है, मतलब एक ऐसी आकड़ा, जो आकड़ा उस registry में मौझूद होगा, और जो सभी बैंकों को NPA कम करने में साहयक सिद्ध होगा, in 2010, the International Tiger Day was first created at the St. Petersburg Tiger Summit, तो St. Petersburg Tiger Summit के अंदर पहली बार International Tigers Day मनाने की शुरुबात की गई तो इस सामने, जल से जल उसको solve करेंगे, और फिर motivational code के साथ आज के session को खतम करेंगे, तो चलते है, पहले question के तराफ, which ministry has launched the National Viral Hepatitis Control Program with the goal of ending viral hepatitis by the year 2013, तो किस मंत्राले के द्वारा hepatitis को 2030 तक खतम करने की सौगंद उठाई गई है, और पहले question का उतर दीजेगा, यहाँ पर बहुत बढ़ी है, exactly, Karnatica tops in Tiger count, सबसे बड़ा center जो है, Tiger रखने का, वो मद्यपदेश में जरूर है, लेकिन Tiger सबसे ज चुरू हो चुका है students के द्वारा, और बहुत खूब, बहुत बढ़िया, आप सभी का उतर दिखा दिया जाए, उतर और first question का right answer is, Ministry of Health and Family Welfare, जिनके minister कौन है, JP Naddhaji, Jagat Prakash Naddhaji, second question के तरफ हम चलेंगे, यह रहा दूसरा question आपके सामने, Softbank has partnered with which company to unveil a digital payment service in Japan, Softbank ने जपान में digital भुकतान सिवा का अनावरन करने के लिए, किस company के साथ साजेदारी करी है, तो यहाँ पर health and family welfare, बिल्कुल सही उतर आपका, लेकिन अब हम आ चुके है, second question की ऊपर, और second question का right answer दीजेगा, और दूसरे question का भी right answer, जो है, students के द्वारा आना शुरू हो चुका है, बहुत railways launch, which mission to wipe out corruption, भारती railway ने भरस्टाचार को खतम करने के लिए, कौन सा mission launch किया, और third question का answer दीजेगा, second question का बिल्कुल सही उतर, paytm is the correct answer, और अब हम आचुके हैं, तीसरे question की तरफ, और तीसरे question का answer, जल से जल दीजेगा, और इसी तरह से, हमारे पास कुछ और questions रह चुके ह है, और third question का right answer is D, that is, mission satya nishtha, mission satya nishtha, fourth question, हम लेकर चलेंगे आपको, where does union minister for petroleum and natural gas and skill development and entrepreneurship, Dharmendra Pradhan, laid the foundation stone for permanent campus of National Skill Training Institute for Women, तो National Skill Training Institute for Women को, Dharmendra Pradhan जी ने कहां पर उसका अनावरण किया, उत्गाटन किया है, महिलाओं के लिए, अपने काइंड का पहला, National Skill Training Institute कहां पर खोला गया है, fourth question का answer दीजेगा, बहुत खूब, आप सभी students का participation, और इसी तरह से, रोज participate करते रहिए, और GK के अंदर, current phase के के द्वारा, Mohali is the correct answer, fourth question का right answer is, Mohali, Punjab is the correct answer, fifth question की तरह हम आपको लेकर चलेंगे, where does PM नरेंदर मोदी attended an event, transforming urban landscape, प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने किस शहर में transforming urban landscape नामक एक कारिकरम में भाग लिया, तो पांचवी question का अंसर दीजेगा, और बहुत खूब, आप लोगों का participation यहाँ पर हमारे साथ बहुत सारे students रोज जुडते हैं, उन सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, आप लोगों से एक ही request आगरा, और आप लोगों से एक जो appeal करता हूँ, कि live stream को जाला से जादा share करते रहे हैं, जिसे और भी students हमारे साथ जुडते रहें, और पांचवी question का right answer, बिल्कुल सही, लखनाओ is the correct answer, बिल्कुल सही, आप लोगों का answer, लखनाओ is the correct answer, हम चलेंगे sixth question की तरफ और ये रहा, छटा question आपके सामने, चार questions और रहे चुके हैं, जल से जल participate करियेगा, the youngest Indian woman to reach the peak of Mount Everest, Shivangipathak, has recently scaled which highest peak of Africa, Mount Everest की चोटी तक पहुचने वाली भारती है, Shivangipathak ने हाली में अफरिका के किस चोटी को मतलब फते किया, किस चोटी को क्लिंच किया, किस चोटी पे चढ़ाई करी है, वो आपको बताना है, छटे question का answer देना, लखनाओ was the correct answer for previous question, now we are on sixth question, और अब इसके बाद चार questions और है चुके हैं, जल से जल्द आप लोगों का participation ऐस सही उतर दिया, मतलब आज का सवेशन आप लोगों ने बहुत ध्यांसर सुना, तो बहुत बहुत आप लोगों को मुबारक बाद, और चटे question का right answer is, exactly, Mount Kilimanjaro is the correct answer, sixth question का right answer is B, seventh question, world meteorological department organization has designated which country as nodal center for developing customized model to issue advance warning of flood to Asian countries, विश्वा मौसम संगठन ने अशियाई देशों को बाद क अगरिम चितावनी जारी करने के लिए, अनुकूलित model के विकास के लिए, कौन सा देश, नोडल केंदर के रूप में नामित किया गया है, और साथ में question का, सही उतर दीजेगा, और बिल्कुल सही, Tanzania's Mount Kilimanjaro was the correct answer for sixth question, now we are on seventh question, and left with three more questions, तो हम इसके साथ जरूर और seventh question का बिल्कुल सही, answer, India is the correct answer, A is the right option, eighth question की तरफ चलेंगे, seventh question का right answer is A, that is India, eighth question, what was the theme for world hepatitis day 2018 events, world hepatitis day 2014 के लिए theme क्या था, और आच्मे question का right answer भी आना शुरू चुका, और eighth question का right answer भी दीजेगा, यहाँ पर, और world hepatitis day 28 July जो मनाया गया, उसका world health organization ने theme क्या रखा इस साल का, तो विशे आपको बताना है, theme आपको बताना है, और exactly, पाकिस्तान refused, और eighth question का right answer दीजेगा, और बिल्कुल सही, eighth question का right answer भी right answer जो है, वहाँ आना स्वी रो चुका है, और बिल्कुल सही, eighth question का right answer is, test, treat and hepatitis, तो eighth question का right answer is, the ninth question की तरफ बढ़ेंगे, और who received Atibadi, Jagannath, Das Samman, Odisha's highest literary award for the year 2018, तो Odisha के उच्टम साहित पुरुसकार, Atibadi, Jagannath, Das Samman से किसे समानित किया गया है, और 9 question का, बिल्कुल सही उत्तर, हमारे साथ, और भी नए students जुड़े है, तो उन सभी का भी बहुत-बहुत स्वागत है, और जितने भी students हमारे साथ जुड़ते हैं, रोज, तो उन स हम इसी तरह से फलते फूलते रहें, और आपके लिए इसी energy के साथ show लेकर आते रहें, और 9 question का बिल्कुल सही उत्तर, आप सभी के द्वारा, और रमाकांत रथ is the correct answer, last question की तरफ चलेंगे, 9th question का, right answer is A, रमाकांत रथ, 10th question की तरफ हम आ चुके हैं, और ये रहा, 10th question आपक question किस समिती ने data अधिनियम सहित विभिन कानूनों में संशोधन का सुझात दिया, ताकि data fiduciary और छतिपूर्ती पर जुर्माना लगाया जा सके, तो data आकड़ा जो है, और अधार act को भी थोड़ा बहुत अमेंट करने की बात करते हुए, कौन सी committee बैटी थी जिनोंने ये suggestion दिया है, union government को, और दस्वे question का, चली बहुत कूँ, बहुत बहुत धन्यवार, और दस्वे question का, be right answer आगा, शुरू चुका है अब सभी students के द्वारा, और बिल्कुल सही, be and free Krishna is the correct answer, तो इसको थोड़ा detail में पढ़ लेते हैं, तेन्त question का right answer is c, be and free Krishna, the justice be and free Krishna committee on data protection in India has suggested amendments to various laws, तो कुछ संशोधन की बात करी, जैसे कुछ law, जिससे data जो है, leak होने के संभावना है, जैसे अधार act to provide for imposition of penalties on data fiduciaries, तो अगर fiduciary का मतलब पतर trust, अगर आपका विश्वास तोड़ कर data के साथ छेड़ चार किया गया, और इसके साथ अगर misuse किया गया, तो उसके उपर penalty की भी बात की गई है, और चतिपूर्ती की भी बात की गई है, और उसके लिए एक law बनाया जाएगा, जो आपके निजता का बिल्कुल सम्मान करेगा, और इसके लिए कौन सी committee बनी, तो former justice B.N. सुरी कृष्णा committee, तो बहुत important ये news, तो इसके साथ आज का हमारा session जो है, वो सम conviction to match your destiny, बहुत अच्छी line लिखी है यहाँ पर, कि जो अभी वर्तमान आपकी स्थिती है, वर्तमान present आपका जो situation है, प्लीज उससे समझोता मत करिये, आपकी capability, आपकी काबिलियत उससे कहीं बढ़कर है, मतलब अपने conviction power को और अपने confidence को उस level तक लेकर जाएए, और अपने destiny को अपने आने वाले समय को खुद चुनिये, कि मुझे ये बनना है और definitely यही बनना है, इसी के साथ, thank you so much to all of you, have a good day to all of you.